Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग करते हैं तो कभी ना कभी आप लोगों ने सोचा होगा कि सपोर्ट और रेजिस्टेंट जो है वो आइडेंटिफाई करना थोड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। हर दिन मार्केट में कभी-कभी हो सकता है कि आपका बेटर हो जाए, बट कभी-कभी सपोर्ट और रेजिस्टेंट आपका प्रॉपर तरीके से काम नहीं करता। तो यही चीज़ हम आपका आज इस वीडियो में क्लियर करेंगे कि 100% सटीक सपोर्ट और रेजिस्टेंट कैसे आप लोग ड्रॉ करेंगे, ठीक है। दो तरीके बताएंगे, दोनों में ही आपको पहला जो तरीका रहेगा जिसमें आप लोग सीखेंगे एंड दूसरे तरीके में ऑटोमेटिक आपका ड्रॉ होगा, ठीक है। So first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. अगर आपने अभी अभी तक अपना डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया होगा तो एंजल वन का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अगर आपको एंजल वन में अपना अकाउंट ओपन करना हो तो आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए काफ़ी सिस्टम है। अब जैसे Nifty bank की हम इस टॉपिक में पर्टिकुलर बात कर रहे हैं। अब देखिए मार्केट पे यहाँ पे चार्ट ओपन हो चुका है एंड यहाँ पे काफ़ी तरीके हैं, काफ़ी लोगों का अलग-अलग सपोर्ट बनेगा, काफ़ी लोगों का अलग-अलग रेजिस्टेंट बनेगा, ठीक है। हर टाइम फ्रेम पे आपको अलग-अलग सपोर्ट और रेजिस्टेंट देखने को मिलेगा। बट सबसे इम्पोर्टेंट बात यह कि सबसे ज़्यादा टाइम आपको जो है बेटर एक्यूरेसी कहाँ पे मिलेगी, ठीक है। तो देखिए पहला हमने आपको तरीका बताए थे जो कि मैनुअल रहेगा। आपको क्या करना है कि आपको हमारा WhatsApp चैनल ज्वाइन करना है, जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में देते हैं और यह बिल्कुल फ्री है, ना ही कोई हमारा सब्सक्रिप्शन है, ना ही कोई हमारा प्राइवेट चैनल है, ठीक है। यहाँ पे जब आप लोग ज्वाइन होते हैं तो यहाँ पे हम आपको आइडेंटिफाई करके मार्केट शुरू होने से पहले ही बता देते हैं कि परफेक्ट सपोर्ट कहाँ पे है, परफेक्ट रेजिस्टेंट कहाँ पे है, ठीक है। एंड अगर आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि जो हमारे सपोर्ट और रेजिस्टेंट है वो क्लियरली काम करते या फिर नहीं करते, तो आप हमारे पुराने रिकॉर्ड भी देख लीजिएगा, तो आपको पुराने रिकॉर्ड से पता चल जाए कि नहीं वाकई में जो हमारे सपोर्ट और रेजिस्टेंट है वो हंड्रेड परसेंट काम करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग आइडेंटिफाई भी कर पाएंगे कि कहाँ पे पुट की एंट्री बन रही है, कहाँ पे कॉल की एंट्री बन रही है। ये हो गया आपका पहला तरीका। और ये जो मैनुअली हम बताते हैं ये आप लोग खुद से भी सीख सकते हैं, हर ट्रेड के पीछे का हम लॉजिक यहाँ पे बताते हैं। तो आप हमारा WhatsApp चैनल ज्वाइन करेंगे तो आप कुछ दिन अगर टेस्ट करेंगे यहाँ पे तो आप खुद ब खुद सीख जाएंगे कि कैसे सपोर्ट और रेजिस्टेंट ड्रॉ किया जाता है, ठीक है, एकदम परफेक्टली। ये हो गया आपका पहला तरीका जिसमें आप लोग खुद से सीख भी सकते हैं। एंड दूसरा तरीका रहेगा जो कि रहेगा ऑटोमेटिक, ठीक है। पहला भी ऑटोमेटिक ही था, हम आपको ऑलरेडी बता देते, ठीक है। दूसरा भी ऑटोमेटिक रहेगा। तो इसके लिए हम ट्रेडिंग व्यू को ओपन करेंगे, क्योंकि जो नॉर्मली आपको ब्रोकर मिलेंगे उसमें आपको वो फीचर नहीं मिलते, ठीक है। तो हम यहाँ पे Nifty bank का चार्ट ओपन कर लेते हैं, ठीक है। सो हम चार्ट पे गए, देन बैंक निफ्टी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। अब जो टाइम फ्रेम पे आप लोग ट्रेडिंग करते, जो आपको बेटर सूट करता है टाइम फ्रेम, वो आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि हम ट्रेडिंग करते तो हम तो पंद्रह मिनट का चार्ट ही कंसिडर करते हैं यहाँ पे। अब हम इंडिकेटर्स पे जाते हैं, यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे सपोर्ट और रेजिस्टेंट। तो हमें जो पहला लक्स अल्गो का सपोर्ट और रेजिस्टेंट मिलता है, ये यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। पंद्रह मिनट का चार्ट अभी ओपन है। आप अगर पाँच मिनट में करते होगे तो हम पाँच मिनट में भी कर देते इसको। आप लोग को यहाँ पे आइडेंटिफाई करके बता देगा कि सपोर्ट कहाँ पे है और रेजिस्टेंट कहाँ पे है, ठीक है। आपका रेड लाइन हो जाता है रेजिस्टेंट और ब्लू लाइन हो जाता है आपका सपोर्ट, ठीक है। तो आपको ये जो इंडिकेटर है वो ऑटोमेटिक बता देगा सपोर्ट और रेजिस्टेंट, ठीक है। और अगर आपको इसकी एक्यूरेसी पता करना है तो आप पुराने इनके मेथड देख सकते हैं, पुराने इनके जो है, आ, जो है देख सकते सिस्टम कि जब इनने कहाँ कहाँ पे सपोर्ट ड्रॉ किया था तो कितने परफेक्टली काम किए, ठीक है। तो काफ़ी चुनिंदा इंडिकेटर्स में से है ये, काफ़ी लोगों को नहीं पता, बट ये इंडिकेटर आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंट ड्रॉ करने में हेल्प करेंगे, ठीक है। तो ये दो तरीके हैं जिससे आप लोग बैंक निफ्टी में सपोर्ट और रेजिस्टेंट को बना सकते हैं, ठीक है। आई होप आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.